So hello everyone, welcome to our channel biology gram. इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं five kingdom classifications को कैसे हम पाँच मिनट में पूरा जितनी भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उन सारी कैरेक्टरिस्टिक्स को कैसे याद करें। एक शॉर्ट ट्रिक है, एक डायग्राम की हेल्प से हम सारी चीज़ों को समझने वाले हैं, ठीक है। अब वो डायग्राम ये है, पूरा पूरा डायग्राम ये है जिसकी मदद से हम सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को फिंगर टिप पे याद कर सकते हैं, ठीक है। पहले हमने बनाया एक सर्कल, उसमें हमने लिखा किंगडम मोनेरा। पहले एक सर्कल बनाया, उसमें लिखा हमने किंगडम मोनेरा। उसके बाद किंगडम प्रोटिस्टा और तीन इसके फिन्स बनाए, उसमें प्लांटाई, फंजाई एंड एनिमिलिया लिखा। अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को याद कैसे करें कि कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स किस में आती है, प्रोकैरियोट्स कौन से हैं, यूकैरियोट्स कौन से हैं, मल्टी सेलुलर कौन सा है, यूनिसेलुलर कौन सा है, ठीक है, डीकम्पोजर्स कौन कौन से हैं, कंज्यूमर्स कौन से हैं, इनको याद करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक है और बेस्ट ट्रिक है। अगर काम ना आए चैनल को सब्सक्राइब अनसब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब करते नहीं हैं आप लोग तो अनसब्सक्राइब कर देना अगर ट्रिक काम में ना आए तो। तो किंगडम मोनेरा है पहले, ठीक है, किंगडम मोनेरा प्रोटिस्टा, ये डायग्राम पहले बनाना है पूरा। इसके पहले एक सर्कल बनाना है, फिर उसके ऊपर एक और सर्कल बनाना है, हाफ सर्कल, सेमी सर्कल, फिर तीन फिन्स बनाने हैं उसके, ठीक है। उनमें तीनों में इनके नाम, चार पांचों के नाम लिख लेने हैं। पहले मोनेरा आएगा, उसके बाद प्रोटिस्टा, यहाँ पे प्लांटाई, फंजाई एंड एनिमिलिया, ठीक है। सिंपल सा डायग्राम है, कोई ऐसा हाइपोथेटिकल नहीं है। उसके बाद किंगडम मोनेरा के और प्लांटाई की प्रोटिस्टा के बीच में हम लोगों को एक लाइन ड्रॉ करनी है। आप चाहो तो यहाँ से भी ड्रॉ कर सकते हो, चाहो तो यहाँ से भी ड्रॉ कर सकते हो लाइन को। मैंने ये एक पॉइंटेड लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। अब इसमें मैंने ऊपर लिखा है यूकैरियोट्स और नीचे लिखा है प्रोकैरियोट्स। इसका मतलब क्या है, लाइन के नीचे में जो आ रहा है, इस लाइन के नीचे जो आ रहे हैं वो है प्रोकैरियोट्स और लाइन के ऊपर जो आ रहे हैं वो है यूकैरियोट्स, ठीक है। मतलब कि मोनेरन्स कौन हो गए हमारे, प्रोकैरियोट्स, और प्रोटिस्टा कौन हो गए हमारे, यूकैरियोट्स। क्योंकि मैंने बोला लाइन के नीचे जो आ रहे हैं वो प्रोकैरियोट्स और लाइन के ऊपर जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं हमारे यूकैरियोट्स। तो ये भी तीनों यूकैरियोट्स में आ गए, ठीक है। लाइन के ऊपर कौन कौन है, प्रोटिस्टा है, प्लांटा है, फंजाई एंड एनिमिलिया। तो ये चारों किस में आ गए, यूकैरियोट्स में। और लाइन के नीचे कौन है, मोनेरा, तो वो आ गया प्रोकैरियोट्स में। अब एक और लाइन ड्रॉ करेंगे इन तीन, इन दोनों के बीच में, ये तीन और प्रोटिस्टा के बीच में, ठीक है। इसमें हमने एक लाइन ड्रॉ की, इसमें हमने लिखा ऊपर मल्टी सेलुलर, नीचे हमने लिखा यूनिसेलुलर, ठीक है। अब इसमें कैसे पता करें कौन सा मल्टी एंड कौन सा यूनी है, तो लाइन के नीचे वाला सेम चीज़ यहाँ पे जो की थी, लाइन के नीचे वाला यूनिसेलुलर और लाइन के ऊपर वाला मल्टी सेलुलर। प्रोटिस्टा एंड मोनेरन्स कौन से हो जाएंगे, यूनिसेलुलर। मोनेरन्स को हम पढ़ चुके हैं, मैंने बताया भी था, प्रोकैरियोट्स होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, ठीक है। तो प्रोटिस्टा कौन सा हो जाएगा हमारा, यूनिसेलुलर। मोनेरन्स कौन से हो जाएंगे हमारे, यूनिसेलुलर। और बाकी के जो तीन बच्चे कुछ होंगे वो कहीं आगे मल्टी सेलुलर में, मतलब कि Plantae, fungi and Animalia, Plantae, fungi and Animalia. अब इनके यार कुछ मोड ऑफ न्यूट्रिशंस रहते हैं, मोड ऑफ न्यूट्रिशंस में भी कुछ मतलब टाइप्स होते हैं, तो उनको एक बार डिस्कस कर लेते हैं, रिवीजन करने कर लेते हैं कि कौन कौन से मोड ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं। पहला हमारा इसमें आता है ऑटोट्रॉप्स।
पहला इसमें आता है ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स में भी दो तरीके के न्यूट्रिशंस, न्यूट्री, मोड ऑफ न्यूट्रिशंस होते हैं। पहला होता है फोटोसिंथेसिस, दूसरा होता है कीमोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस का मतलब क्या हो जाएगा कि लाइट के थ्रू लिया गया है, और केमिकल, केमिकल्स के थ्रू मतलब कीमोसिंथेटिक, ठीक है, कीमोसिंथेटिक है। फिर हेटेरोट्रॉप्स आते हैं, फिर कौन से आते हैं? हेटेरोट्रॉप्स। इसमें कौन कौन से आते हैं? कंज्यूमर्स। पहले आते हैं कंज्यूमर्स और दूसरे आते हैं डिकम्पोजर्स। कंज्यूमर्स कौन से हो जाएंगे? कंज्यूमर्स वो जैसे कि लायन गोट को खा रहा है, है ना, लायन डीर को खा रहा है, तो कंज्यूमर कौन हो गया? लायन, जो दूसरे पर डिपेंडेंट है। और डिकम्पोजर्स जो डिकम्पोज करके खाते हैं बॉडी को, ठीक है, माइक्रोब्स वगैरह खाते हैं ना, तो वो डिकम्पोजर्स में आ जाएंगे, जो भी डिकम्पोज करके खाते हैं। देखा वो डॉग की डेथ हो जाती है तो वो कुछ टाइम के बाद डिकम्पोज हो जाता है, या काउ की डेथ हो जाती है तो वो डिकम्पोज हो जाता है। डेड बॉडीज़ को डिकम्पोज करके जो खाने लगते हैं वो होते हैं डिकम्पोजर्स, ठीक है। तो हेटेरोट्रॉप और एक ऑटोट्रॉप, ये दो में डिवाइडेड है ये, ठीक है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन, अब मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन पांचों का कैसे याद करें? किंगडम प्लांटाई का जो है वो ऑटोट्रॉपिक है, याद करना है सबसे पहले, केवल डायग्राम समझना है केवल, ठीक है। इसके आगे एरो बना के, एक एरो बनाया हमने यहाँ पे, ये एरो बन रहा है, इस एरो के आगे हमने लिखा ऑटोट्रॉपिक, ऑटोट्रॉपिक, ठीक है। ऑटोट्रॉपिक में भी एक स्पेसिफिक है कि ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, मतलब फोटोसिंथेसिस करके ही लाइट के थ्रू बनाते हैं खाना अपना, ठीक है। प्रोड्यूसर्स होते हैं ये, ये प्रोड्यूसर्स होते हैं, वो किस में आते हैं? प्लांटाई में। ये किस में आ गए? प्लांटाई में। अभी हम तीन की बात कर रहे हैं, ये दो की बात नहीं कर रहे अभी, हम सिर्फ इन ऊपर वाले तीन की बात कर रहे हैं, ठीक है। प्लांटाई, फंजाई एंड एनिमिलिया की। प्लांटाई में ऑटोट्रॉपिक प्रोड्यूसर्स जो आ गए फोटोसिंथेसिस, ठीक है, फोटोसिंथेसिस हो गया। उसके बाद फंजाई में हमारे आते हैं हेटेरोट्रॉप्स, और इसमें भी हेटेरोट्रॉप्स आते हैं, दोनों में हेटेरोट्रॉप्स आते हैं। अब इनमें डिकम्पोजर्स कौन सा है, कंज्यूमर्स कौन सा है, ये ध्यान रखने वाली चीज़ है बस। पहले डिकम्पोजर्स आएंगे, मतलब कि फंजाई में डिकम्पोजर्स, उसके बाद फिर कंज्यूमर्स, ठीक है, पहले डिकम्पोजर्स फिर उसके बाद कंज्यूमर्स। आने दोनों में ही हेटेरोट्रॉप्स हैं, ठीक है, बट इसमें फंजाई में डिकम्पोजर्स, फंगी मटेरियल जो मतलब बैठ जाता है किसी के ऊपर डिकम्पोज कर लेता है, और एनिमल्स, एनिमिलिया से नाम याद कर सकते हैं कि एनिमल्स कंज्यूमर्स होते हैं, एनिमल्स एक दूसरे को खाते हैं, ठीक है, तो कंज्यूमर्स इस तरह से याद कर सकते हैं। फंजाई हमारा डिकम्पोज करता है, तब तब वो अपना फूड को इनटेक करता है, मोड मोड ऑफ न्यूट्रिशन उसका डिकम्पोज करने के बाद में आता है उसको, ठीक है। अब किंगडम प्रोटिस्टा और किंगडम मोनेरन्स का रह गया, इन तीन का तुमने पढ़ लिया कि इसका ऑटोट्रॉप है, फोटोसिंथेसिस की मदद से करता है लाइट के प्रेजेंस में, प्रोड्यूसर्स हैं ये, ठीक है। उसके बाद ये हेटेरोट्रॉप है, ये डिकम्पोजर्स में है, ये हेटेरोट्रॉप है, ये कंज्यूमर्स में है। इन दोनों को कैसे करेंगे? तो मैंने यहाँ पे तीन एरो बना रखे हैं प्रोटिस्टा में, सिर्फ प्रोटिस्टा में तीन एरो बना रखे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि प्रोटिस्टा ऑटोट्रॉप्स भी बना, मतलब ऑटोट्रॉपिक मोड भी है इसका, हेटेरोट्रॉपिक मोड भी है, एंड डिकम्पोजर्स और कंपोजर्स दोनों ही होते हैं इसमें, ठीक है। कंपोजर्स एंड डिकम्पोजर्स दोनों ही होते हैं प्रोटिस्टा में। बट अगर मोनेरन्स की बात करते हैं, मोनेरन्स की, तो मोनेरन्स में हम सिर्फ और सिर्फ ऑटोट्रॉपिक पाएंगे, फोटोसिंथेसिस या फिर कीमोसिंथेसिस। ऑटोट्रॉपिक हमें सिर्फ और सिर्फ ऑटोट्रॉपिक दिखाई देगा हमें मोनेरन्स में, ये हम पढ़ भी चुके हैं लास्ट वीडियो में, ठीक है। तो ये एरोज बना लेना सबसे बेस्ट तरीका है, एरोज बना के इनको रिवाइज कर लेना एक बार। अगर ये डायग्राम किया हुआ है तो आपको कभी भी कैरेक्टरिस्टिक्स में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है क्लासिफिकेशंस में, किंगडम क्लासिफिकेशन में Rh विटेकर ने जो दिया था, ठीक है। एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं अच्छे से ताकि भूलो ना। पहले एक डायग्राम बनाया, एक सर्कल, उसके ऊपर हाफ सेमी सर्कल, फिर उसके बाद तीन फिन्स बनाए इसके, ठीक है। सबसे नीचे वाले में लिखा मोनेरन्स, फिर लिखा प्रोटिस्टा, उसके ऊपर हमने प्लांटाई, फंजाई और एनिमिलिया लिख दिया, ठीक। अब इसमें कैसे हम पता करें यूनिसेलुलर कौन सा है एंड सॉरी प्रोकैरियोट्स कौन सा है एंड यूकैरियोट्स कौन सा है, पहले ये पता करना है। तो इनके बीच में सबसे नीचे से स्टार्ट करते हैं, दो बॉल्स दे रखी हैं, इन दोनों बॉल्स के सर्कल के बीच में एक लाइन ड्रॉ करते हैं। आप चाहो तो यहाँ से भी ड्रॉ कर सकते हो पूरी लाइन को ऐसे करके, ठीक है। मैंने यहाँ से ड्रॉ की है केवल एक सिंगल लाइन, छोटी सी डॉटेड लाइन। तो जो इसके नीचे वाले होंगे, इसमें नाम लिख लेना, नीचे वाले प्रोकैरियोट्स, ऊपर वाले यूकैरियोट्स। मतलब कि मोनेरन्स लाइन की जो नीचे है तो वो कौन है, मोनेरन्स। तो मोनेरन्स कौन हो गए, प्रोकैरियोट्स। लाइन के ऊपर कौन कौन है, Protista, Animalia, Plantae and fungi, ठीक है। तो ये कौन हो गए, ये कौन हो गए, यूकैरियोट्स। उसके बाद हमारे आगे किंगडम, फिर किंगडम प्रोटिस्टा और इन तीन फिन्स के बीच में एक लाइन बना दो, उसमें यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर, ठीक है। ऊपर वाले मल्टीसेलुलर, नीचे वाले यूनिसेलुलर। फिर अभी हमने यहाँ पे मोड ऑफ न्यूट्रिशन पढ़ा, मोड ऑफ न्यूट्रिशन में फिर ये वाले आगे प्लांटा, किंगडम प्लांटाई, फंजाई और एनिमिलिया। इसमें सिर्फ और सिर्फ ऑटोट्रॉपिक मिलेंगे, इसमें डिकम्पोजर्स, हेटेरोट्रॉप्स दोनों आते हैं, मतलब हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, इसमें डिकम्पोजर्स आते हैं फंजाई में। और एनिमल, एनिमिलिया की एक ट्रिक है कि एनिमल्स एक दूसरे खाएंगे तो वो कंज्यूमर्स हो गए, ठीक है। तीन एरो हमने बनाए, तीन एरो सिंपली बनाए, एक दो तीन, ये हमारे हो गए प्रोटिस्टा में। और मोनेरन्स में सिंगल एरो बनाया है जो कि जा रहा है इसके लिए, ये पूरा सिंगल एरो जा रहा है, ठीक है। मतलब कि मोनेरन्स किसमें आ गए हमारे, ऑटोट्रॉपिक में। तो ये एरोज बना लेना, डायग्राम याद कर लेना, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो उसको, जो भी करना है कर लो, अपने आप बना लो डायग्राम को एक बार पेपर पे, एक बार में याद हो जाएगा, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.